सारस फेस्टिवल। आज हम बात करेंगे सारस फेस्टिवल और ये स्पेशली वुमेन के रिलेटेड है। I think you know very well कि वुमेन और चाइल्ड कितना इम्पोर्टेंट है। कोई भी अगर इस मतलब न्यूज़ में वुमेन के रिलेटेड या चाइल्ड के रिलेटेड होगा तो उसका क्वेश्चन पक्का पूछते हैं। और ऐसे भी एज ए नॉलेज आपको पता होना चाहिए कि Saras food festival क्या है। हम सभी बोलते हैं कि हाँ हमें अपनी मदर का खाना बहुत पसंद है, ठीक है। मतलब कोई भी बंदा एक काम को लगा रहे, करता रहे तो ऑटोमेटिक उसमें वो क्या हो जाता है, परफेक्ट हो जाता है। यहाँ पे हमारे जो union minister of state rural development Shri Faggan Singh हैं, उन्होंने इनॉग्रेट किया Saras food festival, ठीक है। यहाँ पे ऐसे भी पूछ सकते हैं Saras food festival किसने इनाग्रेट किया, श्री फागन सिंह। कौन है ये? रूरल के मिनिस्टर। अब ये क्या है, क्या एम है, किसने इसको एस्टेब्लिश किया, वो हम देखते हैं। मिनिस्ट्री आती है रूरल डेवलपमेंट। सिंपल क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री से रिलेटेड है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। ये इंपावर करता है वुमेन को under national rural livelihood mission, ठीक है, उसके अंडर। That mean कि जैसे जो वुमेन घर में खाना बनाती हैं उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी अपनी स्किल शो करने की, ठीक है। जैसे फूड कल्चर होते हैं हमारी कंट्री में, या रेलवे स्टेशन में ऑर्गेनाइजेशन करवा देंगे या कहीं और अदर ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन करवा देंगे, मतलब अपने स्किल को शो करना इसके अंडर वो है। और 25% सेल कर सकती हैं e commerce. E commerce means online, ठीक है। ऑनलाइन वो कितना परसेंट, 25% सेल कर सकती हैं। ये आता है सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर, all state, cities, metro, airport और रेलवे स्टेशन, यहाँ पे ये स्टॉल लगा सकती हैं। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन कैसे बनेगा, Saras food festival किसके रिलेटेड है, वुमेन के रिलेटेड। वुमेन को एम्पावर करना है लार्ज स्केल। जो महिलाएं, मतलब जो वुमेन स्पेशली खाना बनाती हैं, वो अपने खाने को, अपनी मतलब अपने स्किल को शोकेस कर सकती हैं, दिखा सकती हैं। कहाँ पे? Capital, major city, metro city में, एयरपोर्ट में, रेलवे स्टेशन में स्टॉल लगा के, ठीक है। अब कौन सी मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ऐसे डायरेक्टली मिनिस्ट्री पूछते हैं। ये मिनिस्ट्री रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, रूरल गांव-गांव की महिलाओं को भी डेवलप करना है, एंटरप्रेन्योरशिप देनी है, बिजनेस वुमेन सेल्फ डिपेंडेंट बनाना है, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट आती है इसके अंडर। और कौन है हमारे रूरल डेवलपमेंट के मिनिस्टर? श्री फागन सिंह, श्री फागन सिंह, ठीक है। उसके बाद कौन से मिशन के अंदर आती है? नेशनल रूरल लिवलीहुड मिशन, ठीक है। ये था Saras food festival जो रिसेंटली अभी न्यूज़ में चल रहा था। Thank you.